गौलिया पुलिस विवा के तत्वत हन्वे समाच के कमजोर वर्गों की प्रती समिटिंग शील्टा एहम मुद्दे पर समिनार का आज़न किया गया इस समिनार में अजाक रेंज के अंतरगत आने वाले गौलिया शिवकुरी गुना अशुक नगर जिले की ये कारिशाला में स पर एक नदाकरेंट के लिए ट्रेनिंग दी गई वहीं पुलिस के द्वारा SCST कानून के समन्द में वीड़त को जल्द नयाय दिलवाने की बात कही वहीं वरिश्ट अधिकारियों ने कहीं सरकार शाला में आईजिया विनाश शर्मा, SP आमित सांगी समस्त तमाम वरिश्ट अधिकारी मौजूद थे सब्सक्राइब नहीं की हैं पहले तो हमने यह दो हजार प्रतिया च्पानी से कि जिससे की सेट हो जाएगा उससे और कम से नम वावजा को तुरंत ही पता चल जाएगा कि रहात राशी के लिए उसको कौन से कावज़ की ज़रू होता है यह जाति प्रमाण पत्र के लिए कैसे जाति प्रमाण पत्र बनेगा और मदद करेगा यह जानकारी तुरंत वह उनके बीट में गया वह तो यह सब्सक्राइब लगभग फंदरा सो सब्सक्राइब जिनकों सभी को बिक्रित करों सब्सक्राइब जाति प्रमाण पत्र में किन चीज़ों क्या वश्यक्ता है अगर आगे की प्रोसेस क्या है यह सारी चीज़ों करने का प्रयास जो अजाक रेंज है जो चार जिले कवर करते हैं ग्वालियर शिवपूरी गुना और अशोक नगर उनमें जो SCST Act के तहित अपराद होते हैं या अन्य समाज के कमजोर वर्गों के संबंद में जो अपराद होते हैं उसमें पुलिस जो विवेचक हैं पुलिस के अधिकारी हैं उनमें समवेदन सीलता डेवलप करने के लिए एक सेमिनार रायुजित की गई है जिसमें लिमिटेट लोग संब्सां से विवेचना करें काइं करें और उन अपराद का निराकरन करें जो समिनार ऊसका उद्गाटा नाइजी साब ने और एस्पी ग्वालियर साब ने किया है और इसमें उप पुलिस अधिक्षक निरीक्षक और उप निरीक्षक इस्तर के अधिकारी इसमें सामिल ले रहतराशी का जो प्रावधान है साथ में अगर कोई व्यक्ति गवाह आता है तो उसको उस दिन की मजदूरी और उसको भोज निराकरण के समय की उन स्टेजेज में पूरी संवेदन सीलता के साथ प्रकरण भेज जाएं इसके साथ ही अकेले पुलिस के साथ साथ इसमें जो है और उसके साथ में हमारे राजस्वादिकारी है SDP साहबान बेंक अदिकारी हैं सभी स्टेक हूलडर्स हैं जहांसे जाती प्रमाण पत्र मिलता है जहांसे खाता खुलता है क्योंकि इसमें क्यास्क वाले खाते मानी नहीं होते हैं उन सभी को भी हमने इसमें आमंत्रित किया है कि वो अपनी बात बताएंगे और जो हमारे प्रतिभागी हैं उनकी जो क्वेरी होगी उनका समाधान करेंगा